हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या आप गूगल या फिर किसी भी वेबसाइट से कोई भी इमेज कॉपी करके उनको अपनी Amazon listing पे ऐड कर सकते हो या नहीं। अगर आपकी इमेजेस पे कोई कॉपीराइट क्लेम करता है तब आपको क्या करना है और Amazon की इमेज पॉलिसी क्या कहती है। सपोज मेरे पास एक ये प्रोडक्ट है जिसको कि मुझे Amazon पे सेल करना है, तो इस प्रोडक्ट के मैं फोटोज लेकर इसमें अपना खुद का एडिटिंग करके इस पे अच्छा खासा मेकअप करके इसको दुल्हन की तरह सजाकर मैं अपलोड कर देता हूं। अगर आप भी ऐसा कर रहे हो तो आपकी इमेजेस पे कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है और ये सबसे बेस्ट और सेफ वे होता है कोई भी इमेज अपलोड करने का। बट आप हमेशा इस इमेज को अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर में सेव करके रखिए ताकि एज अ प्रूफ कभी भी काम में आ सके। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि उनके पास टाइम नहीं होता है तो वो गूगल या फिर किसी भी वेबसाइट से इमेजेस को कॉपी कर लेते हैं और अपनी Amazon listing में ऐड कर देते हैं बिना कुछ सोचे समझे कि ये इमेज किसी की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इस पे कॉपीराइट का ठप्पा लगा हुआ है। अगर आप ऐसा कर रहे हो तो ये कानूनन अपराध तो है ही, साथ ही साथ Amazon आपकी लिस्टिंग को ब्लॉक कर देता है और एक्सट्रीम केसेस में आपके सेलर अकाउंट को सस्पेंड भी कर सकता है। अगर आपको इमेज कॉपी करनी ही है तो आप उस इमेज का जो ओनर है उससे पहले परमिशन लीजिए, उसके बाद ही इस इमेज को यूज कर सकते हो। और आपको काफी सारी वेबसाइट भी मिल जाएगी जहाँ पे आप royalty free images, free for commercial use वाली इमेजेस ले सकते हो। अगर मैं एग्जांपल दूं तो पिक्साबे एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जहां से आप free images, royalty free images ले सकते हो। इवन आप कैनवा में अपनी इमेज को क्रिएट कर सकते हो, उनको अच्छे से डिजाइन कर सकते हो और फिर आप उनको Amazon पे यूज कर सकते हो। ये एक फ्री और काफी सेफ ऑप्शन है आप लोगों के लिए। बट कभी भी किसी की इमेज को कॉपी मत कीजिए विदाउट their permissions. अब हम बात करते हैं Amazon की पॉलिसीज की। तो Amazon की पॉलिसी क्या कहती है कि जब भी आप एक कॉपीराइटेड इमेज Amazon के डिटेल पेज पे अपलोड करते हो तो उस समय आप Amazon और उसके एफिलिएट्स को परमिशन दे रहे हो उस इमेज को यूज करने की, और कोई भी दूसरा सेलर जो आइडेंटिकल प्रोडक्ट बेच रहा है तो वो सेलर उस प्रोडक्ट डिटेल पेज पे अपना प्रोडक्ट अपलोड कर सकता है, साथ ही साथ वो आपकी जो इमेजेस है उनको भी यूज कर सकता है। अगर मैं बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बोलूं तो कोई भी आपके प्रोडक्ट और इमेज पे कॉपी कर सकता है अगर वो आइडेंटिकल प्रोडक्ट बेच रहा है।
तो ये Amazon की सिंपल सी पॉलिसी है जो कि सिर्फ यही बताती है कि कोई भी दूसरा पर्सन आपकी इमेज पे कॉपी कर सकता है और आपकी इमेजेस को यूज कर सकता है अगर आपने वो Amazon पे डाली हुई है तो। अगर कोई आपको कॉपीराइट क्लेम देता है तो आप काउंटर नोटिफिकेशन सबमिट कर सकते हो। आप Amazon से अपील कर सकते हो कि ये इमेज मैंने राइट फेथ में ली थी। आप एज अ प्रूफ वो फोटो भी सबमिट कर सकते हो जो आपने क्लिक किया था इमेज अपलोडिंग के टाइम। इसके अलावा अगर आपके पास कोई दूसरे प्रूफ भी है तो वो भी आप सबमिट कर सकते हो। अगर आपके पास किसी की राइटिंग में परमिशन है तो वो भी आप सबमिट कर सकते हो। और जो फ्री वेबसाइट से अगर आपने कोई भी इमेज ली हुई है तो उसका जो लिंक रहता है वो अपने पास सेव करके रखिए। अगर बाय चांस ऐसा अगर कभी कॉपीराइट क्लेम आता है तो आप उसमें Amazon को बता सकते हो कि देखिए ये फ्री की इमेज थी, इसके लिए मैंने ये ली थी। I hope ये वीडियो आपकी लाइफ और बिजनेस में कुछ वैल्यू ऐड करेगा। आज के लिए इतना ही। Thanks.